नमस्कार व्यूअर्स, स्वागत है आपका IndiafreshStores के यूट्यूब चैनल में। और आज हम बात करने वाले हैं विटामिन बी ट्वेल्व डेफिशिएंसी की, जो कि बहुत ही आमतौर पर लोगों में पाई जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं। व्यूअर्स, अगर हम बात करें विटामिन बी ट्वेल्व के बारे में तो सबसे पहले देखते हैं कि आखिर विटामिन बी ट्वेल्व हमारे लिए इतना ज़रूरी क्यों है। तो इसके कुछ जो इंपॉर्टेंट फंक्शंस है उसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहला जो है वो है ये हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम की हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। दूसरा ये है कि हमारी बॉडी में हेल्दी रेड ब्लड सेल्स के प्रोडक्शन के लिए भी विटामिन बी ट्वेल्व की सही मात्रा हमारी बॉडी में होना बहुत ज़रूरी है। और तीसरा जो इंपॉर्टेंट रीज़न है वो है डीएनए सिंथेसिस के लिए भी हमारी बॉडी में विटामिन बी ट्वेल्व जो है वो बहुत ही क्रूशियल है। तो ये देखते हैं कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होने के साथ ही हम इसके बारे में कुछ फैक्ट्स क्या हैं वो देख सकते हैं। तो पहला फैक्ट जो है वो ये है कि हमारी बॉडी जो है वो विटामिन बी ट्वेल्व बना नहीं सकती है और इसलिए हमें इसको बाहर के सोर्सेज से ही लेना पड़ता है। दूसरा एक है कि हमारी जो बॉडी में जो लिवर है वो विटामिन बी ट्वेल्व को लगभग पाँच साल तक स्टोर करके रख सकता है और हालांकि इतना स्टोरेज के बाद में भी बहुत सारे लोगों में इसका जो डेफिशिएंसी है वो पाया जाता है। तीसरा जो मेन रीज़न है वो ये है कि अगर अगर आप देखें, अगर किसी को विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी की वजह से अगर कोई नर्व डैमेज हो गया है, क्योंकि ये नर्वस सिस्टम की हेल्थ के लिए बहुत ही ज़रूरी है, तो ये जो डैमेजेस हैं वो हो सकता है कि परमानेंट भी हो। तो आप समझ सकते हैं कि विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी को रिकवर करना कितना ज़रूरी है। तो चलिए बात करते हैं आगे कि हमारी बॉडी में कितना इंटेक हमें ज़रूरत है हर डेली। एज वाइज हम देखेंगे कि किसकी किस एज में कितना हमारे पास इंटेक जो बी ट्वेल्व का होना चाहिए डेली बेसिस पे। तो सबसे पहले बात करते हैं छोटे बच्चे जो कि जिन जो कि इन्फेंट्स हैं, नवजात जो हैं लगभग छः महीने तक के, तो उनमें पॉइंट फोर माइक्रोग्राम जो विटामिन बी ट्वेल्व है वो होना चाहिए। फिर सात से बारह महीने के जो बच्चे हैं उनमें पॉइंट फाइव माइक्रोग्राम की रिक्वायरमेंट होती है। एक से तीन साल के बच्चों के लिए पॉइंट नाइन माइक्रोग्राम की रिक्वायरमेंट होती है डेली। चार से आठ साल के बच्चों में वन पॉइंट टू माइक्रोग्राम, नौ से तेरह साल के बच्चों में वन पॉइंट एट माइक्रोग्राम, चौदह से अठारह साल वाले बच्चों में टू पॉइंट फोर माइक्रोग्राम और एडल्ट्स में टू पॉइंट फोर माइक्रोग्राम की जो रिक्वायरमेंट है वो होती है बी ट्वेल्व की डेली बेसिस पे। बट इसके अलावा अगर जो महिलाएं हैं, अगर वो प्रेग्नेंट हैं या फिर वो ब्रेस्ट फीड कराती हैं तो उन्हें और भी ज़्यादा जो विटामिन बी ट्वेल्व की एक्सेसिव मात्रा जो है कुछ एक्स्ट्रा उनको ज़रूरत होती है। तो आइए अब बात करते हैं कि विटामिन बी ट्वेल्व के जो कारण है डेफिशिएंसी के वो क्या-क्या हैं। तो सबसे पहला जो कारण है वो ये है कि हमारी जैसे जैसे एज होती है वैसे वैसे हमारी बॉडी में विटामिन बी ट्वेल्व को जो एब्जॉर्ब करने की क्षमता है वो कई बार कम हो जाती है। दूसरा ये कि अगर आप किसी वेट लॉस सर्जरी से गए हैं या क्योंकि बहुत सारे लोग जिनको कि बेली फैट बहुत ज़्यादा होता है वो वेट लॉस सर्जरी करवाते हैं, तो उसमें जो स्टमक है हमारा पेट का, उसका एक पार्ट जो है वो उसको हटा दिया जाता है इस तरीके से। तो अगर इस ऐसी कोई मेजर सर्जरी से आप गए हैं तो भी हमारी बॉडी में बी ट्वेल्व को एब्जॉर्ब करने की क्षमता जो है वो कम हो जाती है। और अगर हम बात करें तो जो अल्कोहलिक हैं, जो बहुत ज़्यादा अल्कोहल ड्रिंकर हैं, तो उनमें भी विटामिन बी ट्वेल्व को की डेफिशिएंसी पाई जाती है, क्योंकि उनकी बॉडी विटामिन बी ट्वेल्व को एब्जॉर्ब नहीं कर पाती है। तीसरा, अगर आपको एनीमिया का प्रॉब्लम है, स्पेशली पर्निशियस एनीमिया, तो उस केस में भी आपको विटामिन बी ट्वेल्व का डेफिशिएंसी जो है वो हो सकता है। आगे हम बात करते हैं इसके कारणों की, तो कुछ अगर आपको स्मॉल इंटेस्टाइन से रिलेटेड अगर कोई बीमारी है, जैसे कि एक क्रोहन्स डिसीज़ होता है जिसमें आपका जो डाइजेस्टिव ट्रैक्ट है उसमें सूजन और ये सारी समस्याएं होती हैं, तो अगर इस तरीके की बीमारी है तो भी विटामिन बी ट्वेल्व का डेफिशिएंसी देखने को मिलता है। अगर आपको इम्यून सिस्टम डिसऑर्डर का कुछ प्रॉब्लम है, ग्रेव्स डिसीज़ या और कुछ, तो इस केस में भी आपको विटामिन बी ट्वेल्व का डेफिशिएंसी हो सकता है। जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कारण कॉमनली बाहर आता है वो है कि वेजिटेरियंस, जो वेजिटेरियन डाइट लेते हैं उनमें विटामिन बी ट्वेल्व का डेफिशिएंसी जो है वो बहुत ज़्यादा होता है। क्यों? क्योंकि जो विटामिन बी ट्वेल्व जो है वो बेसिकली एनिमल एनिमल प्रोडक्ट से ही आपको मिलता है, और वेजिटेरियंस जो है वो केवल डेयरी प्रोडक्ट्स ही ले सकते हैं इसके अलावा, क्योंकि वो ना मीट, चिकन, इस तरह की कोई भी फिश, एग्स, ये सारी चीज़ें नहीं खाते हैं, तो उनमें विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी होना बहुत ही आम बात है। इसके अलावा अगर आप कोई सर्टन मेडिकेशंस पे हैं, जैसे कि आप अल्सर के लिए कोई मेडिसिन लेते हैं, या जैसे एच टू ब्लॉकर्स हैं कई सारे, या फिर राबेप्राजोल जैसे आप गैस के लिए कोई मेडिसिन लेते हैं, तो इस तरीके की जो मेडिसिन है वो भी कई बार हमारी बॉडी में बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी कर देती हैं। कुछ डायबिटीज़ के लिए जो मेडिसिन है जैसे कि मेटफॉर्मिन, तो ये क्या करती हैं सारी मेडिसिन, ये हमारी बॉडी में बी ट्वेल्व को एब्जॉर्ब होने में थोड़ा थोड़ा उनका एब्जॉर्प्शन कम कर देती हैं, धीरे कर देती हैं। इसकी वजह से भी विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी आपको देखने को मिलती है। तो ये तो सारे कारण थे। अब आता है कि अगर आखिर हमें पता कैसे चलेगा कि हम विटामिन बी ट्वेल्व डेफिशिएंट हैं, तो उसके लिए हम देखते हैं कि इसके सिम्टम्स क्या हैं। तो सबसे पहला जो सिम्टम्स है वो तो है कि वीकनेस, आपको बहुत ही ज़्यादा वीकनेस फील हो सकती है, या फिर आप थके थके फील कर रहे हैं, सर हल्का लग रहा है आपको, आपको जो सांस है वो बहुत जल्दी जल्दी आ रही है, बहुत ही सांस आपको शॉर्टनेस आपको पता चल रही है, स्किन आपकी पीली पड़ रही है, डल पड़ रही है, जो आपकी जीभ का टेक्सचर है वो बहुत ही स्मूथ हो गया है, कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, डायरिया का प्रॉब्लम हो सकता है, गैस की दिक्कत हो सकती है, नर्व नर्वस सिस्टम से रिलेटेड प्रॉब्लम्स आपको हो सकती हैं, जैसे कि डिप्रेशन आपको लग रहा है, मेमोरी लॉस हो सकता है, बिहेवियरल चेंजेस आपको देखने को मिल सकते हैं, या फिर आपको विजन लॉस हो सकता है, मतलब आंखों में आपको जो दिखना है जो काफ़ी कम होने लगा है, इस तरीके की हो सकती है, चलने में प्रॉब्लम हो सकता है, मसल वीकनेस हो सकती है। तो ऐसे कई सारे आपको सिम्टम्स जो है वो विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी के कारण देखने को मिलते हैं। अगर इनमें से कोई सिम्टम्स आप देखते हैं कि कुछ समय तक आप में रहते हैं, तो इसकी वजह से आप ये थोड़ा अनुमान लगा सकते हैं कि आपको विटामिन बी ट्वेल्व का डेफिशिएंसी हो सकता है। और अगर आपको ऐसा लगता है तो आप डॉक्टर से कंसल्ट करें और उसके लिए टेस्ट लिखवा के अपना विटामिन बी ट्वेल्व का लेवल चेक करवाएं।
तो आइए अब बात करते हैं कि अगर आप डेफिशिएंट हैं या डेफिशिएंट नहीं भी हैं तो कैसे क्या डाइट फॉलो करके आप नेचुरली विटामिन बी ट्वेल्व का अपना जो डेली इंटेक है उसको पूरा कर सकते हैं। तो मेजरली ये नॉन वेजिटेरियन आइटम्स में ज़्यादा पाया जाता है, जैसे कि बीफ लिवर हो गया, क्लैम्स हो गए, इसके अलावा जो आपका रेड मीट है वो हो गया, एग्स हो गए, इन सब चीज़ों में ये ज़्यादा पाया जाता है। लेकिन अगर वेजिटेरियन आप हैं तो किस तरीके से आप इसको पूरा कर सकते हैं, आप दूध ले लीजिए, डेयरी प्रोडक्ट्स में ये काफ़ी होता है। आपके डेयरी मिल्क हो गया, दही हो गया, चीज़ हो गया, फोर्टिफाइड ब्रेकफास्ट सीरियल्स जैसे कि आप कॉर्नफ्लेक्स ले सकते हैं, जो मोस्टली जो आता है वो ले सकते हैं, या सोया मिल्क, राइस मिल्क, ये सारी चीज़ें आप ले सकते हैं। तो ये आपकी विटामिन बी ट्वेल्व की जो रिक्वायरमेंट है उसको पूरा कर सकता है। आइए अब बात करते हैं कि इसका ट्रीटमेंट अगर किसी को डेफिशिएंसी बहुत ज़्यादा है या माइल्ड है तो उसको कैसे ट्रीट करें या इसको कैसे प्रिवेंट करें, कैसे बचें हम इससे। तो सबसे पहला जो है वो तो आप vitamin B twelve rich diet लीजिए, अपनी डेली रिक्वायरमेंट को पूरा करिए ताकि आपको ये डेफिशिएंसी ना हो। अगर आपको डेफिशिएंसी हो गई है तो वो depending upon the level of deficiency लोग आप जो डॉक्टर हैं आपको कुछ रेकमेंड कर सकते हैं, विटामिन बी ट्वेल्व का आपको सप्लीमेंट दे सकते हैं in the form of medicine. जो ज़्यादातर केसेस में तो ये डाइट और मेडिसिन से ही रिजॉल्व हो जाती है प्रॉब्लम, बट अगर किसी को कोई परमानेंट डैमेज हो गया है इसकी डेफिशिएंसी की वजह से तो उसमें जो विटामिन बी ट्वेल्व का आपको पूरा ट्रीटमेंट जैसे भी आपको डॉक्टर सलाह दें वैसे लेना बहुत ज़रूरी है। तो इस तरीके से आप ये नेचुरल डाइट फॉलो करके या डॉक्टर से कंसल्ट करके देख के अपनी जो विटामिन बी ट्वेल्व की मात्रा है उसको पूरा कर सकते हैं। तो आशा करते हैं व्यूअर्स आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, दूसरों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही बने रहें हमारे साथ। Thank you so much.